Welcome back dear students to your offline English class. आज हम, कल हमने शॉर्ट स्टोरी की थी Happy Prince. Happy Prince जो है इसके actually this is the longest story in your book. इसमें छः पेज हैं, छः पेज की स्टोरी है। दो पेज हमने कल किए थे, दो पेज हम आज करेंगे और दो पेज हम आ, कल करेंगे, आने वाले कल में करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये लेसन शॉर्ट स्टोरी जो है ये कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। तो हमने कल पढ़ा था कि Happy Prince जो है उसका स्टैचू कहाँ पर होता है, सिटी के बीचों बीच उसका स्टैचू होता है, जो ग्लाइड किससे उसका पूरा सोने का गिल्ड किया होता है, ठीक है। और किस तरह स्वेलो उसके पास आती है और किस तरह वो स्वेलो को अपनी सारी कहानी सुनाता है, तो उसको कितना दुख होता है। और वो अपने जिस हाइट पर वो खड़ा हुआ है वहाँ से वो देख रहा था कि एक घर में एक औरत थी जो कि कपड़े सीकर अपना गुजारा करती थी, सीमर उसको बोलते हैं, और उसका बच्चा जो था वो काफ़ी बीमार था, लेकिन उस माँ के पास उसको पानी पिलाने के अलावा उसके पास और कोई चीज़ नहीं थी। तो वो उसको बोलता है कि अगर आप मेरी मदद करोगे, आप मेरे मैसेंजर बन जाओ। स्वेलो को बोलता है, स्वेलो एक बर्ड है, उसको बोलता है कि मेरे इस स्वॉर्ड में से, मेरी तलवार के इस हैंडल में से जो है रूबी है, रूबी मीन्स एक प्रीशियस स्टोन है, वो आप निकाल के उसको दे दीजिए, मे बी उससे उसकी हेल्प हो जाए, ठीक है। तो इस तरह से वो उसकी बात मान लेता है और हमने ये पढ़ लिया था। अब आगे देखिए स्वेलो उसको क्या बोलता है। स्वेलो बोलता है, I don't think I like boys, मुझे नहीं लगता कि मुझे लड़के अच्छे लगते हैं। उस स्वेलो ने जवाब दिया। I want to go to Egypt, मैं इजिप्ट वापस जाना चाहता हूँ। But the Happy Prince looked so sad that the little swallow was sorry. लेकिन Happy Prince जो है वो काफ़ी दुखी लगता है, काफ़ी परेशान लगता है। तो लिटिल स्वेलो जो है उसको बड़ा दुख होता है, वो बड़ा सॉरी फील करता है कि मैंने इसको ऐसा क्यों बोला। It is very cold here, उसको बोलता है यहाँ बहुत ठंड है। But he agree to stay with him for one night and be his messenger. लेकिन वो तब भी उसके लिए बोलता है कि ठीक है, मैं एक रात के लिए यहाँ रुक जाता हूँ और तुम्हारा मैसेंजर बन जाता हूँ। Thank you little swallow said the prince. उसको बोलता है शुक्रिया, धन्यवाद छोटे से चिड़िए, तो मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ। ये किसने बोला? प्रिंस ने। The swallow picked out the great ruby from the prince's sword and flew away with it in his beak over the roofs of the town. तो स्वेलो ने क्या किया, अपनी चोंच से उसकी तलवार में से वो रूबी का जो स्टोन है वो निकाला और वो छतों के ऊपर से, जो भी उधर कस्बे में उस टाउन में जितने भी छत है उनसे, उनके ऊपर से उड़ते उड़ते जाकर वो कहाँ गया, उस सीमर के घर। सीमर हो गई वो जो औरत थी जिसके पास वो कोई भी चीज़ नहीं थी।
He passed by the cathedral tower where the white marble angels were sculptured. वो वहाँ से निकलता है कैथी कैथीड्रल टावर हो गया चर्च। चर्च के टावर्स बहुत सारे थे और उसके ऊपर क्या बनी हुई थी? वाइट मार्बल की एंजल्स बनी हुई थी। जैसे आपने चर्च देखे होंगे, चर्च के ऊपर वो मदर उसका मदर मैरी का वो स्टेचू बना होता है, एंजल्स का बना होता है, तो वो वही बता रहा है कि उसने क्या क्या दिखा। He passed by the palace and heard the sound of dancing. वो एक पैलेस के पास से गुजरा, पैलेस हो गया एक महल खाने के पास से गुजरा, वहाँ पर उसने आवाज़ सुनी गाना बजाने की। A beautiful girl came out on the balcony with her lover. और एक खूबसूरत सी लड़की अपनी बालकोनी में आती है अपने लवर के साथ, अपने मतलब शोहर के साथ या लवर के साथ बाहर खड़ी होती है। I hope my dress will be ready in time for the state ball, she said. और उतनी देर में वो उसको क्या बोल रही होती है, वो खूबसूरत सी लड़की जो बालकोनी में बाहर आती है उसको बोलती है कि मुझे उम्मीद है कि मेरा ड्रेस जो है वो स्टेट बॉल, बॉल एक डांसिंग शो होता है, उसको बोलती है कि जब एक स्टेट बॉल होगा तब तक मेरा ड्रेस कंप्लीट हो जाएगा। I have ordered flowers to be embroidered on it but the seamstress are so lazy. लेकिन वो उसको बोलती है कि मैंने तो ऑर्डर किया है कि उसके ऊपर अच्छे अच्छे फूल बनवाने के लिए, एम्ब्रॉयड एम्ब्रॉयड करने के लिए, लेकिन जो सीमस्ट्रेस है वो काफ़ी सुस्त होती हैं, जो सीमस्ट्रेसेस होती हैं तो वो काफ़ी सुस्त होती हैं, उनका हाथ काफ़ी स्लो चलता है। He passed over the river. तो ये सब कुछ जो है ये वो स्वेलो सुन रहा था। फिर उसने क्या किया, he passed over the river, वो नदी के ऊपर से उड़ते उड़ते से गया, and saw the lanterns hanging on the masts of the ships. और उसने क्या देखा कि शिप्स जो होते हैं, शिप्स जहाज़ होते हैं, बड़े बड़े समुद्र जहाज़, उनके जो वो हैंगिंग जहाँ पर वो उनके लालटेन लगे हुए होते हैं तो उसको मैस्ट्स बोलते हैं, जो उनके बड़े बड़े से डंडे लगे होते हैं वहाँ पर उनको उसको क्या लगे थे, वो लैंटर्न्स, लैंटर्न्स मीन्स लालटेन लगे हुए थे। At last he come to came to the poor woman's house and looked in. और सबसे लास्ट में क्या हुआ, वो उस गरीब औरत के घर में पहुंचा और खिड़की पर वहाँ से झांकने लगा। जैसे उसने अंदर देखा, the boy was tossing feverishly on his bed. Boy जो था टॉसिंग मी फीवरिशली, फीवरिशली मीन्स बुखार से वो जल रहा था, तप रहा था वो, ठीक है। टॉसिंग टॉसिंग फीवरिशली मीन्स बुखार से तपना, इतना उसको बुखार था कि वो बुखार से जल रहा था अपने बेड पर। And the mother had fallen asleep, she was so tired. और माँ को टेबल पर ही काम करते करते नींद आ पड़ गई थी क्योंकि वो बहुत थक गई थी। इन ही होप्ड, जैसे ही उसने अंदर होप किया उस स्वेलो ने, जैसे उसने अंदर जंप की, and laid the great ruby on the table beside the woman's thimble.
और जैसे ही उसने और वो बड़ा सा रूबी उसने टेबल के साइड पर रखा beside the women's thimble. Women's thimble means thimble वो लगाया जाता है, उंगली में एक मेटल का वो पीस लगाया जाता है जिससे वो सुई का प्रिक नहीं लगता है। वो अक्सर वो लोग लगाते हैं जो एम्ब्रॉयडरी का काम करते हैं, जिनको सुई धागे से काम होता है। Then he flew gently round the bed और वो बिल्कुल आराम से अपने पंखों से उड़ते हुए बेड की तरफ से घूम के आ गया। Fanning the boy's forehead with his wings. Fanning means उसके पंखों से हवा आने लगी उस लड़के के माथे पे, उस लड़के के चेहरे पे। How cool I feel said the boy. लड़का बोलने लगा, आह कितना ठंडा महसूस किया मैंने। I must be getting better, मुझे लगता है कि मैं ठीक हो रहा हूँ। And he sank into a delicious slumber, और वो बिल्कुल एक गहरी नींद में सो गया, उसको नींद पड़ गई। Then the swallow flew back to the Happy Prince and told him what he had done. और उसने लिटिल स्वेलो जो है वो वापस अपने प्रिंस के पास गया और उसको बताया कि मैंने क्या क्या किया। It is curious he remarked, वो बोलता है ये बड़ी हैरानी की बात है। But I feel quite warm now although it is so cold. उसको बोलता है अरे ये बड़ी हैरानी की बात है, मुझे पहले बहुत ठंड लग रही थी लेकिन अब मुझे बहुत गर्माहट सी महसूस हो रही है। क्यों? क्योंकि उसने एक अच्छा काम करके आया था तो इस वजह से उसको अच्छा फील हो रहा था। That is because you have done a good action said the prince. उसको बोलता है वो तुम्हें इसलिए लग रहा है क्योंकि तुम एक अच्छा काम करके आए हो। And the little swallow began to think and then fell asleep. और लिटिल स्वेलो जो है वो ये सोचते सोचते उसको भी नींद पड़ गई। Thinking always made him sleepy, और जब भी वो सोचता है तो उसको नींद आ जाती है। ये स्वेलो के बारे में बात हो रही है। When day broke he flew down to the river and had a bath. जैसे ही सवेरा हुआ वो गया नदी के किनारे, वहाँ पर नहाया। Tonight I go to Egypt, और अपने साथ बोला कि आज रात को मैं इजिप्ट जाऊँगा। Said the swallow and he was in high spirits at the prospect. और उसको पूरी उम्मीद थी कि आज मैं पक्का, अपने इरादों में वो पक्का था कि आज मुझे इजिप्ट जाना ही जाना है। He visited all the monuments and sat a long time on top of the church steeple. वो सभी जहाँ पर भी जो भी मॉन्यूमेंट्स होते हैं, जो भी पुरानी बिल्डिंगें, किले विले बने हुए थे, उसने वो सब सर्च किए, उसके ऊपर गया, घूमा फिरा बहुत देर तक, और चर्च के स्टीपल जो टॉप पे होता है वहाँ पर बैठा काफ़ी देर तक। When the moon rose he flew back to the prince, और जैसे ही चाँद निकल आया वो वापस प्रिंस के पास चला गया। Have you any commissions for Egypt he cried, I am just starting. तो वो उसको बोलता है क्या आपको कोई काम है उधर इजिप्ट में? I am just starting, मैं अभी जा रहा हूँ। Swallow swallow little swallow said the prince, will you stay with me one night longer? क्या तुम मेरे साथ एक रात और तो जैसे उसने बोला कि क्या आपको कोई काम है इजिप्ट में, उसने चिल्लाया I am just starting और मैं जा रहा हूँ। तो swallow swallow little swallow said the prince will you stay with me one night longer क्या तुम मेरे साथ एक रात और रुकोगे? I am waited for in Egypt उसने उसको बोला कि मेरा इंतज़ार हो रहा है आंसर the swallow मेरा इजिप्ट में इंतज़ार हो रहा है, मेरे दोस्त लोग वहाँ पर हैं तो तुम मुझे क्यों मजबूर कर रहे हो यहाँ पर एक एक रात बैठने के लिए? ठीक है? तो swallow swallow little swallow said the prince और फिर से प्रिंस ने उसको बोला swallow swallow little swallow far away across the city उसको बोलता है कि I see a young man in a garret उसको बोलता है कि दूर सिटी से एक दूर मैंने देखा यहाँ से कि वहाँ पर एक यंग मैन है, एक जवान आदमी है, एक इन ए गैरेट गैरेट होता है छत के ऊपर वाला जो एटिक होता है, जैसे हमारे यहाँ पर स्टोर होता है, सबसे टॉप पे स्टोर की तरह एक वो घर होता है। He is leaning over a desk covered with papers and in the glass by his side there is a bunch of withered violets. बोलते हैं कि वहाँ पर एक आदमी है, वो अपने डेस्क के ऊपर लेटा हुआ है, पड़ा हुआ है, जिसके ऊपर सिर्फ पेपर्स ही पेपर्स बिखरे हुए हैं, कागज़ ही कागज़ बिखरे हुए हैं और साइड पर एक गिलास गिलास रखा हुआ है, गिलास मीन्स एक शीशे का गिलास रखा हुआ है और उसमें क्या है, बंच ऑफ विदर्ड वायलेट्स, उसमें फूल रखे हुए हैं लेकिन वो मुरझाए हुए से फूल रखे हुए हैं। His hair is brown and crisp और उसके बाल भी सूखे हुए से बद्दे से बाल हैं। And his lips are red as a pomegranate और उसके होंठ भी इतने लाल हो गए हैं। And he has large and dreamy eyes और उसकी आंखें जो हैं बड़ी और ख्वाब से, ख्वाबों से भरी हुई आंखें हैं। He is trying to finish a play for the director of the theatre वो उसको एक नाटक ड्रामा लिखना है जो कि किसके लिए है, एक डायरेक्टर है थिएटर का, ड्रामा जो प्ले करवाता है उसके लिए उसको एक प्ले लिखना है, नाटक लिखना है, वो फिनिश करना है, कोशिश कर रहा है वो ख़त्म करने की। But he is too cold to write any more लेकिन वो इतना ठंडा पड़ चुका है कि वो आगे लिख नहीं पा रहा है, उसके हाथ पैर बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं। There is no fire in the grate और वहाँ पर उसके आग जहाँ पर जलाई जाती है वहाँ पर उसके ग्रेट में, बुखारी में कोई भी फायर नहीं, आग नहीं है। And hunger has made him faint और भूख से वो बेहोश हो चुका है। तो इस तरह से वो अपनी पूरी सिटी के हाल उसके बताता है। I will wait with you one night longer said the swallow who really had a good heart उसको बोलता है ठीक है, मैं तुम्हारे साथ एक रात और रुक जाऊंगा, जो इतने दिल का इतना अच्छा इंसान है तो उसके लिए मैं एक रात और रुक जाऊंगा। He asked if he should take another ruby to the young playwright उसको बोलता है अगर तुम ये जो दूसरी रूबी है ये तुम उस यंग प्ले राइट को दे दोगे, जो वो बेचारा राइटर है उसको आप ये ले जाओगे। Alas I have no ruby now said the prince. उस बोलता अरे मेरे पास तो कोई रूबी ही नहीं है, हाय मेरे पास तो कोई रूबी नहीं है, अब मैं क्या करूँ। वो उसको बोलता है my eyes are all that I have left. उसको बोलता है अरे हाँ मेरी आँखें हैं मेरे पास, जो मेरे पास अभी बची हुई हैं। They are made of rare sapphires, वो भी खास रेयर मतलब काफ़ी कॉस्टली पत्थरों की बनी हुई हैं। Which were brought out of India a thousand years ago, जो कहाँ से लाई गई है, इंडिया से लाई गई है, थाउजेंड हज़ारों साल पहले लाई गई थी। He ordered the swallow to pluck out one of them and take it to the playwright. He will sell it to the jeweler and buy firewood and finish his play, he said. उसने उसको बोला कि तुम क्या, तुम एक काम करो, तुम मेरी ये आँख से मेरी एक आँख निकाल दो, ये जो सफ़ायर है वो प्लक कर, कर दो और फिर ये प्ले राइट को, को दे दो, वो इसको बेचेगा किसी सुनार के पास, ज्वेलर के पास, और फिर वहाँ से वो लकड़ी लाएगा, ज, लकड़ी जलाएगा, तब जाके उसको थोड़ी हिम्मत आएगी और वो अपना नाटक ख़त्म करेगा। Dear prince said swallow, I can not do that and he began to weep. उसने उसको बोला प्यारे राजकुमार मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ, और वो रोने लगता है। Swallow swallow little swallow said the prince, do as I command you. उसको बोलता है स्वेलो स्वेलो मेरे प्यारे स्वेलो, जैसा मैं बोलता हूँ वैसा करो। So the swallow plucked out the prince's eyes and flew away to the young man's garret. और इस तरह से क्या हुआ, उसने उसकी एक आंख निकाल दी और वो उस यंग मैन के उस घर में चला गया। It was easy enough to get in as there was a hole in the roof. उधर जाना उसके लिए बहुत आसान था क्योंकि छत में एक सुराख था और वो उस सुराख से वहाँ से उस घर में घुस गया। Though through this he darted and came into the room. Through this he darted, darted means Aahista Aahista slow movement में चलना। तो उस होल से वो अंदर की तरफ गया and came into the room, और वो उस कमरे में आ गया। The young man and his head buried in his hands. दो जो वो लड़का उधर बैठा हुआ था, जवान आदमी जो बैठा था, उसने अपने सिर को अपने हाथों के बीच में ऐसे पकड़ के रखा हुआ था। So he did not hear the flutter of birds wings, इसलिए उसने उसकी आवाज़, पंखों की आवाज़ नहीं सुनी। And when he looked up he found a beautiful sapphire lying on the withered violets. और जब उसने आंख खोली, जैसे उसने सिर उठाया, उसने देखा एक ब्यूटीफुल सफ़ायर उन मुरझाए हुए फूलों के ऊपर रखा हुआ है। I am beginning to be appreciated he cried. वो बोलता है ओ आप मुझे अप्रिशिएट करेंगे। This is from some great admirer. बोलता है ओ ये तो मुझे शायद किसी बड़े तारीफ़ करने वाले ने मेरे लिए यहाँ पर रखा हुआ है। Now can finish my play. वो बोलता है हाँ अब मैं अपना नाटक ख़त्म कर सकता हूँ। And he looked quite happy, और वो बहुत खुश हो गया। The next day the swallow flew down to the harbour. दूसरे दिन क्या हुआ, उस जो स्वेलो था वो हार्बोर होता है जहाँ पर शिप्स विप्स शिप्स रोकी जाती हैं, जहाँ वो होते हैं छोटी छोटी किश्तियाँ होती हैं। He sat on the mast of a large vessel and watched the sailors working. वो शिप के सामने जो जगह होती है वो वहाँ पर बैठा और वहाँ से सेलर्स को काम करते हुए देख रहा था। I am going to Egypt cried the swallow but nobody minded and when the moon rose he flew back to the Happy Prince. वो चिल्ला रहा था, मुझे इजिप्ट जाना, इजिप्ट जाना, लेकिन कोई उसकी बात नहीं सुन रहा था, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। और जैसे ही शाम को चांद फिर से उगा और वो वापस प्रिंस के पास चला गया। I have come to bid you goodbye he cried. उसने उसको बोला, मैं तुम्हें अलविदा करने आया हूँ, मैं तुमसे इजाज़त लेने आना हूँ कि मैं जा रहा हूँ। Swallow swallow little swallow said the prince, will you not stay with me one night longer? क्या तुम मेरे लिए आज एक रात नहीं रुकोगी? एक और रात रुक जाओ। It is winter answered the swallow. Swallow उसको बोलता है ये सर्दी है, ठंड है, ठंड का मौसम। And the snow will soon be here. यहाँ पे जल्दी ही बर्फ़ पड़ने वाली है। In Egypt the sun is warm on the green palm trees and the crocodiles lie in the mud and look lazily about them. उसको बोलता है कि यहाँ और इजिप्ट में जो है वहाँ पर सूरज बहुत गर्म होता है और ग्रीन पाम उन खजूर के पेड़ों के ऊपर, पाम ट्रीज़ के ऊपर, और जो क्रोकोडाइल्स होते हैं वो मिट्टी में लोट पोट हो रहे होते हैं, सुस्ता रहे होते हैं और वो हमें ही देख रहे होते हैं क्योंकि हमें उनके ऊपर से वो कीड़े, हम मतलब ये जो बर्ड्स होते हैं वो कीड़े निकालते रहते हैं उनको। तो इन the square below, उसको बोलता है कि नीचे एक झोंपड़े में, एक नीचे छोटी सी गली में, said the Happy Prince, there stands a little match girl. वहाँ पर एक छोटी सी मैच गर्ल मीन्स जो माचिस की डिब्बियाँ बेचती है, एक छोटी सी गरीब लड़की है जो माचिस की डिब्बियाँ बेचती है। She has let her matches she has let her matches fall in the gutter and they all are are all spoiled. उसके पास जितने भी मैचेस थी, जितने भी माचिस के डब्बे थे, वो एक गटर में चले गए हैं और वो सब ख़राब हो गए हैं। Her father will beat her, उसका बाप उसको मारेगा। If she does not bring home some money, अगर उसने घर पैसे नहीं लिए। एंड she is crying, और वो तभी रो रही है। She has no shoes or the stockings, उसके पास ना तो कोई पैर है, ना ना तो जूते लगे हुए हैं और ना ही स्टॉकिंग, ना तो कोई सॉक्स है, ना तो मोज़े हैं, ना जूते हैं। And her little head is bare, और उसका सिर भी खाली है, नंगा है, कोई स्कार्फ नहीं है, कुछ नहीं है, ठंड कितनी है। Pluck out my other eye, उसको बोलता है तुम मेरी दूसरी आंख निकाल दो। And give it to her, और इसको उसको इस उस आँख को उस लड़की को दे दो। And her father will not beat her, और उसका बाप जो है वो उसको नहीं मारेगा। इस तरह से अभी तक जो हमने दो पेज पढ़े, इसके बाद हमारे दो पेज और हैं, वो हम कल के इस टॉपिक में पढ़ेंगे। तो आज के लिए ये दो पेज आप पढ़ लीजिए और जो भी इसमें से डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं उनको ग्लॉसरी में उनका मीनिंग आप देख लीजिए, अंडरलाइन कीजिए। In case you don't find any word then message on our group, ठीक है। तो इस तरह से प्रिंस जो है वो एक एक चीज़ अपनी दान करते जा रहा है और लिटिल स्वेलो उसके साथ साथ उसकी हेल्प करते जा रहा है। ठीक है? Go through this lesson and till then take care, stay home, stay safe.